क्या आप लेखन को प्रोफेशन बना सकते हैं? क्या सिर्फ लिख कर रोजी रोटी कमाई जा सकती है, घर चलाया जा सकता है? तो पहले तो आप ये बताइए कि आप आप क्या कर रहे हैं, सिर्फ आप लिख रहे हैं या कुछ और भी रोजी रोटी के लिए करते हैं?
मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर था, मैंने जॉब छोड़ दी है। अब मैंने स्पीच थेरेपी स्टार्ट की है, क्योंकि मैं मैं स्वयं स्टैमर करता था, तो मैंने तो मैंने स्वयं को ठीक किया, तो मुझे लगा कि कि लोगों की हमें जो है कि मदद करनी चाहिए। खैर,
नहीं, हमारा सवाल ये है कि क्या आपने ये तय कर लिया है कि अब सिर्फ लेखन से ही, लिख कर ही, किताबें लिख कर ही या दूसरी चीज़ें लिख कर ही मैं अपना जीवन यापन करूँगा?
हाँ, सिर्फ सिर्फ जो है कि लेखन से तो रोजी रोटी नहीं चल सकती है। साल भर में लेखन से उतना ही पैसा मिलता है जितना कि दीपावली में बोनस। तो एक साल में हमें दीपावली का बोनस मिलता है, और अगर ऐसी तीन चार किताबें हो, जो है कि हो जाती हैं और फिर पूरा पैसा होता है। और लेखन में सिर्फ रॉयल्टी से ही पैसा नहीं मिलता है, अगर आपका ट्रांसलेशन भी होता है, आपका कहीं पे मूवी के लिए भी किताब सेलेक्ट हो जाती है, तो बाकी जगहों से भी जो पैसा मिलता है वो मिला करके अगर आपकी तीन चार किताबें हैं तो फिर शायद आपका लेखन से आपका रोजी रोटी चल सकती है।
सॉरी जी अदिति जी प्लीज़, हम चाहेंगे कि आप इस पर कुछ ज़रूर प्रकाश डालें, क्योंकि अब एक एक जो हमारे इस साहित्य आज तक के मंच पर लगातार हम जो चर्चा कर रहे हैं प्रकाशकों, लेखकों के साथ, और जो एक इंटरेक्शन आपका लोगों से भी यहाँ नए लोगों से, पुराने राइटर्स से भी हो रहा है, ये बात उभर कर सामने आ रही है, निकल रही है कि अगर आपको लिखना है तो आप शौकिया लिखिए, आप प्रोफेशन बनाने की मत सोचिए, वरना मुश्किल में पड़ जाएंगे। आप सहमत हैं इस बात से?
प्रोफेशनल राइटर्स सिर्फ किताब के रूप में लोगों के सामने नहीं आ रहे हैं, वो टेली सीरीज़ लिख रहे हैं, फिल्में लिख रहे हैं और फिल्मों के गीत लिख रहे हैं। बहुत सारी क्रिएटिव इंडस्ट्रीज़ हैं। किताब उनके लिए एक ज़रिया बड़ा हो जाता है दुनिया के सामने आने का, एक लेजिटिमेसी क्रिएट करने का, and it is vice versa also. दूसरी बात ये कि आ, हम हर बार ये बात करते हैं कि क्या रॉयल्टी से किसी लेखक का जीवन चल सकता है।
प्रेमचंद जी के पत्र हमने प्रकाशित किए। मैं उन्हें पढ़ रही थी, वो दो वॉल्यूम्स में किताब है और उसमें ये प्रेमचंद एज अ पब्लिशर हम सबके सामने आते हैं और उनमें कई पत्र ऐसे हैं जिसमें वो अलग अलग स्पॉन्सर्स को पत्र लिख रहे हैं कि फ़लाँ लेखक को इलाहाबाद बुलाना है तो उनके टिकट का इंतज़ाम कर दीजिए, गोदाम में पुताई करानी है तो क्या आपके मिल के मुनाफे में से कुछ पैसा मिल जाएगा कि गोदाम में पुताई करवा लें, फ़लाँ लेखक के बेटी की शादी है, वो रॉयल्टी एडवांस मांग रहे हैं तो क्या आप थोड़ी मदद कर सकते हैं। Premchand as a publisher in nineteen thirties and forties was struggling with almost the same problems that publishers are struggling with now. लेकिन हमारे मैग्नीट्यूड्स और नंबर्स बदल गए।
नहीं नहीं, अब तो ऐसा नहीं है, अब तो ऐसा नहीं है मीरा मैम, मानती हैं आप? नहीं नहीं, ईमानदारी से बोलिए, फिर आप कहेंगे आप ईमानदारी की बात कर रहे हैं।
नहीं, मैंने कहा मैग्नीट्यूड्स बदल गए हैं, बट समस्याएं वही हैं, क्योंकि देखिए किताब प्रकाशित करना एक बहुत ही घाटे का सौदा है।
ठीक,
मैं आपको बताती हूँ क्यों। I talk in pure financial terms. जब आप किसी लेखक की मैन्युस्क्रिप्ट अपने साथ छापने का तय करते हैं, रेनू जी हैं? Okay, I am going to quote you, just stay. तो आप ये उससे सबसे पहले आप उसको एडिटर के पास भेज देते हैं, एडिटर चार्ज देयर फी। उसके बाद वो किताब कंपोजिंग में चली जाती है, प्रूफ रीडिंग में चली जाती है, दे चार्ज देयर फी। उसके बाद वो छपने जाती है, कागज़ वाला, छपाई वाला, दे चार्ज देयर फी। उसके बाद वो बाइंडिंग में जाती है, बाइंडर चार्जेस his फी। फिर वो पैकेजिंग होके आपके वेयर हाउस में जाती है, लॉरी वाला, पैकेजिंग वाला चार्ज देयर फी। फिर ये किताब बुक स्टोर पर जाती है, ठीक है। उसके साथ प्रकाशक पूरा मार्केटिंग करता है किताब की, सब अपना तन मन धन लगा देता है ताकि किताब सोसाइटी में खड़ी हो, ऑथर को सब जाने। और बुक सेलर्स एक साल के बाद आपका पैसा आपको देते हैं। सो, आप ये देखें कि किताब प्रोडक्शन के लिए तो आपने सारे खर्चे कर दिए आउटराइट, और आपको कमाई हो रही है बारह, सोलह, अट्ठारह, दो साल के बाद में। तो ये प्रोफेशन आप देखिए कितना कठिन है कि हमें पूरा फाइनेंशियल साइकिल संभालनी होती है और उस सब के साथ लेखक साथ में चलते हैं। अब बात ये कि क्या रॉयल्टी पे किसी की आ, कोई पूरा कोई पूरा जीवन काट सकते हैं? बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हिंदी में जिन्होंने रॉयल्टीज़ पे अपने पूरे परिवार के साथ आज वो सत्तर की उम्र में है, अस्सी की उम्र में है, और उनके royalties they run in lakhs, जिसका कोई अंत नहीं है। तो और उनके वो हाईएस्ट टैक्स पेयर्स हैं हिंदी के जगत के, और it's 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 I don't know वो एग्जांपल्स क्यों नहीं कोट किए जाते।
आप अच्छा, आप सजेस्ट करती हैं अदिति जी, अगर कोई ये कहे, मान लीजिए अनमोल ही आज ये कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं करना है, ना मैं फिल्म लिखूंगा, ना मैं ट्रांसलेशन करूंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं तो सिर्फ किताबें लिखूंगा, संभव है?
हम्म हम्म
पॉसिबल?
हाँ, क्रिएटिव राइटर बने और भी सारे एवेन्यूज एक्सप्लोर करें किताब के अलावा। Bollywood pays very well, in media pays very well.
नहीं, हमने पहले ही कहा कि वो फिल्म लेखन और ये सब छोड़ दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल छोड़ दीजिए।
हाँ, तो क्या जीवन यापन इनका चल पाएगा? क्या ये अपनी ज़िंदगी
जब पब्लिशिंग हाउसेस धर्मा प्रोडक्शन की तरह बाहुबली में पैसा लगाकर मेगा हजार करोड़ की किताब बना लेंगे, तब लेखक भी मल्टी करोड़ के रॉयल्टी लेके अपना जीवन चला लेंगे।